Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम जो पुरानी साड़ी हमारी रहती हैं उनमें लैस नहीं रहते हैं तो उन साड़ियों को फेंक दिया करते हैं, बट उसमें जो बॉर्डर रहते हैं वो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और एक साड़ी में हमें दो तरह के बॉर्डर मिल जाते हैं। एक बॉर्डर जो रहता है कि मोटा रहता है और एक बॉर्डर जो रहता है पतला रहता है। अगर आपकी साड़ी में लैश नहीं है, बॉर्डर है, तो आप उसका भी बहुत ही प्यारा सा रीयूज कर सकते हैं, उसको फेंकना नहीं है। आप इस वीडियो के एक बार लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, फिर देखिएगा कि इस बॉर्डर का कितना प्यारा सा रीयूज है। वो भी एक ही साड़ी में हम दो तरह के बॉर्डर का रीयूज करके दिखाएंगे, वो भी एक ही साड़ी के दो बॉर्डर का। तो फ्रेंड्स, उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने इस तरह से एक सिंपल प्लेन में मैंने साड़ी ली है। तो इसमें देखिए कोई भी लेस वगैरह नहीं है, तो हम इसको वेस्ट नहीं कह सकते क्योंकि इसमें हमें बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर है इस साड़ी में। एक जो कि ये चौड़े में बॉर्डर है और एक पतले में है, और आप देख सकते हैं कि दोनों की डिज़ाइन और कलर दोनों ही डिफरेंट हैं। अगर आपकी मल्टी कलर में इस तरह की बॉर्डर हो तो वो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेंगी। ज़रूरी नहीं है कि हम लेस का ही यूज करके कोई चीज़ें बना सकते हैं। हम इस तरह के अगर बॉर्डर वाली साड़ी आपके पास है तो आप उसका भी बहुत ही प्यारा सा रीयूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बस करना क्या है कि साड़ी को इस तरह से फैलाना है और इसकी जो बॉर्डर है, इसकी बॉर्डर को हम इस तरह से सीजर से कट करके पूरा निकाल लेंगे। यानी कि इस तरह से आप देख सकते हैं कि कहाँ से हमको इसको कट करना है। एकदम बॉर्डर के पास से ही हमको कट करना है, साड़ी इसमें से नहीं कट करना है। तो इसको हम लास्ट तक इसी तरह से कट कर लेंगे, मतलब कि जो पतला वाला बॉर्डर है वो भी और ये जो चौड़ा वाला बॉर्डर है उसको भी हम दोनों बॉर्डरों को इस तरह से कट करके साड़ी से अलग कर लेंगे। और ध्यान रहे साड़ी को हमें फेंकना नहीं है, उसका हम दूसरा रीयूज करके आपको दिखाएंगे। ये नहीं है कि साड़ी से हमने बॉर्डर को निकाल लिया तो साड़ी हमारी वेस्ट चली जाएगी, उसका भी हम बहुत ही प्यारा सा रीयूज आप सभी के लिए लेके आएंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों बॉर्डर को साड़ी में से सीजर से कट करके निकाल लिया है। और एक देखिए ये इस तरह से मैंने बेस रेडी किया है, नीचे इस तरह से कपड़ा है और बीच में फॉर्म सीट है और ऊपर से फिर से कपड़ा है। तो आप पैंट का कपड़ा या राइस बैग या तो किसी भी चीज़ का भी आप यूज कर सकते हैं, बेडशीट हो कोई भी चीज़ हो आप उसका यूज इसमें कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से इसका बेस तैयार कर लिया है। आप चाहे तो बहुत ही लंबा सा बेस तैयार कर सकते हैं, छोटा आपको जैसे बनाना हो उस तरह से आप इसके लिए बेस रेडी कर सकते हैं। तो मैंने स्क्वायर शेप में इस तरह से बेस रेडी किया है और जो हमारा मोटा वाला बॉर्डर है उसको इस तरह से इसके ऊपर रखना है।
और जितनी इसकी चौड़ाई है उतने से सीजर से कट कर लेना है। उसके बाद हमें ये पतला वाला बॉर्डर इसी पे रखना है और सेम माप से इसको भी कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने उतना उतना ही थोड़ा सा एक एक इंच मैंने बस थोड़ा सा बड़ा इसमें से कट किया है बस, और बाकी इसको बड़ा नहीं कट करना है, इसी पर रख के हमको माप लेके इसको कट करना है। तो सेम इसी प्रोसेस से हम मोटा और पतला दोनों बॉर्डर माप के जितने की हमको ज़रूरत है उतना हम इसमें से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों बॉर्डरों को इसमें कट कर लिया, मतलब कि एक साड़ी के बॉर्डर से आप काफ़ी बड़ा सा इस तरह से बना सकते हैं कारपेट। इसके लिए आप इसको कारपेट कहें या तो doormat कहें या floormat, कोई भी चीज़ इसको आप कह सकते हैं, जिसके जिसके अकॉर्डिंग आप बनाएंगे उस तरह से इसको यूज करेंगे। तो देखिए इसको रखना कैसे है कि सबसे ऊपर मैंने चौड़ा वाला इसको रख दिया है, ऊपर साइड एक हम सिलाई चला देंगे और फिर रहेगा नीचे की साइड, तो नीचे की साइड जो मैंने पतला वाला बॉर्डर है उसको इस तरह से उल्टा रखेंगे और किनारे किनारे पे इस तरह से सिलाई चला देंगे इस पर। बस सिलाई चलाने के बाद जस्ट इसको इस तरह से पलट देना है, बस पलट देना है इसको। बस पलटने के बाद करना क्या है कि फिर से हम मोटा वाला बॉर्डर लेंगे, उसको भी इस तरह से रखेंगे और फिर पलट देंगे। सेम इसी प्रोसेस से हम पूरे इसमें अपने बेस के कपड़े पे बॉर्डर को इस तरह से अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने पूरे बेस पे अपने इस तरह से बॉर्डर को बहुत ही अच्छी तरीके से अटैच कर दिया है। तो मैंने माप के इसको अच्छी तरह से कट किया था, तो ये हमें ज़्यादा इसको सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस किनारे किनारे पर थोड़ा थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से सेट करना होगा बस, ताकि ये एक बराबर शेप में आ जाए। तो आप देख सकते हैं मैंने पहले मोटा वाला लगाया है, फिर पतला, फिर मोटा, इस तरह से मैंने इस बॉर्डर को लगाया है। अगर आपका बॉर्डर और भी ज़्यादा डिफरेंट कलर में है तो वो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने पट्टी इसमें लगाने के लिए एक बहुत ही प्यारा सा साड़ी का कपड़ा लिया है, जिसे ये पट्टी अटैच करने के बाद ये कपड़ा और भी ये खूबसूरत लगने लगेगा। तो देखिए ये हमारा जो floormat है, इस पर हम इस तरह से पट्टी को मैंने चार इंच मोटा लिया है ताकि मेरा जो बॉर्डर हो थोड़ा मोटे में रहे। इस तरह से चार इंच मोटा मैंने लिया है। इसको इस तरह से सीधे साइड में रखना है और इसमें थोड़े आगे से ही सिलाई चला के जस्ट ऐसे इस तरह से पलट के इसको नीचे की साइड से भी सिल देना। हमने कई वीडियो में आपको इस तरह से बॉर्डर लगाना बताया भी है, तो जस्ट उसी तरह से हमको इसमें भी बॉर्डर लगा लेना है जैसे नॉर्मली सभी में लगाया जाता है। आप अभी देखिएगा कि बॉर्डर लगाने पे ये बहुत ही खूबसूरत लगने लगेगा। अगर आपके पास मल्टी कलर में कपड़ा हो तो आप उसका बॉर्डर ज़रूर लगाइएगा, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये हमारा प्यारा सा doormat बन के रेडी हो गया है। आप doormat कहें या floormat कहें, कोई भी चीज़ कर सकते हैं, या आप इसको बैठने के लिए भी यूज कर सकते हैं। जैसा आप इसको बनाए रहेंगे उस तरह से इस्तेमाल आप उसको कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। घर में पड़ी बेकार साड़ी के बॉर्डर का इस तरह से रीयूज ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।